यह लिए अई यह बावरोगा अई लिए अट बावे माली यह मसाला जाता ही जल्दी शहक जाता है थे मसाला तो हाथ जल्दी जल्दी चलाए करो पर मालिक पर बर कुछ ने उन्हें मट डाट ये गलती उनकी नहीं आपके अड़ेशिव की Treble वो कैसे यहां आईए आपको समझाता हूँ आए किशो जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका सर आप कुछ बता रहे थे मेरे अडेसिव के बारे में जी हां लेकिन सबसे पहले यह बताए कि आजकल तो बड़ी टाइल्स लगाने का जमाना है न जी सर आजकल हर किसी को बड़ में साथ दे अजिस्मेंट में साथ दे और पकड़ भी बहतरीन दे यानि ओल एन ओल आपको चाहिए एक अल्ट्रा प्रोडक्त जो ना केवल आपका काम आसान बनाए बल्कि परफॉर्मेंस भी दे एक दम अल्ट्रा ऐसा कौन सा प्रड़क्त है जी बिलकुल है और वो प्र विट्रोफिक्स अल्ट्रा आपको दे अल्ट्रा ओपन टाइंग अल्ट्रा वकिबिलिटी अल्ट्रा कंसिस्टेंसी अल्ट्रा कवरिज और अल्ट्रा बॉन श्रेंथ पर इस प्रड़क्त में ऐसा क्या है जो आप इसे अल्ट्रा कह रहे हैं रॉफ विट्रोफिक्स बनाके बड़ी टाइल्स पर लगाके टाइल्स सेट करते समय आपका मसाला सूखेगा नहीं आपको अजिस्मेंट का भी समय मिलेगा और वो भी एक्स्ट्रा पानी मिलाए बिना यह तो बढ़िया है क्योंकि कितना भी मना करो पर हमारे लिबर्स पानी मिला मिलाकर मसाला जिलने की शमता यानी टाइल पर गाड़ी भी लटका लो ताइल निकलेगी नहीं क्या बात है सर अगर प्रोड़क्ट इतना बढ़िया है तो प्राइस भी जादा होगा बिल्कुल नहीं किशोर जी क्योंकि इस मामले में भी यह है अल्ट्रा यानी अल्ट्रा रीजनेबल इसकी कवरेज की वज़े से अखिर कवरेज का क्या लेना देना इसमें किशोर जी एक बात बताईए हजा स्क्वेर फीट एरिया में टाइल्स चिपकाने के लिए आपको कितना अडिसेव लगता है यही कोई 40 से 45 बोरी वहीं रॉफ विट्रो फ्रिक्स अल्ट्रा की लगब अभी तो इसके फाइदे खतम नहीं हुए विट्रो फिक्स अल्ट्रा ग्रे के साथ आता है ब्राइट वाइट कलर में भी जिससे आपके लाइट कलर स्टोंज की खुबसूर्ती बरकरार रहती है मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा कि इसके इतने सारे फाइदे हैं आई आगे डेमोस दिखाता हूँ फिर यकीन हो जाएगा जी दरूर्ब पहले देखते हैं ओपन टाइम का कमार हम दो कॉंक्रीट स्लैब लेते हैं एक पर लगाएंगे साधारन टाइल अडिसिव एक पर रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा 10 मिनिट के बाद अब इन दोनों पर 50 mm by 50 mm की टाइल्स चिपकाते हैं देखिए साधारन टाइल एडिसिव का मसाला सूखना शुरू हो गया है इसलिए पकड नहीं दे पा रहा है लेकिन रॉफ विट्रोफिक्स का मसाला अभी भी गीला है अब 20 मिनिट के बाद एक और टाइल लगाते हैं साधारन एडिसिव तो सूख गया मगर रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा अभी भी गीला है और टाइल चिपका पा रहे हैं अब 30 मिनिट के बाद रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा के मसाले पे एक टाइल लगाते हैं ये देखे, मसाला अब भी गीला है ये दिखाता है कि इसमें है हाई ओपन टाइंग अब दूसरा डेमो देखते हैं एक तरफ हम लेंगे साधरन टाइल एडिसेब और दूसरी तरफ हमारे रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा से बना मसाला ध्यान रहे, विट्रोफिक्स अल्ट्रा में आपको सिमेंट नहीं मिलानी है आप खुदी देख सकते हैं रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा के मसाले की कंसिस्टेंसी बैतर है अब इन्हें टाइल पर नॉच टॉविल की मदद से लगाते हैं देखें साधारन टाइल अडिसिव को स्प्रेड करने में ज्यादा मेनत लग रही है और वो ज्यादा स्प्रेड भी नहीं हो रहा इसने सिर्फ 80 प्रतिश्यत ही कवर किया मगर रॉप इट्रोफिक्स अल्ट्रा का मसाला अच्छे से स्प्रेड हो रहा है और आपको मिल रही है 20 प्रतिश्यत ज्यादा कवरेज जिसकी बज़े से इसने 100 प्रतिश्यत कवर किया है यह तो वाकई अल्ट्रा प्रोड़क्ट है जी आँ बिलकुल किशो जी आप बड़े और प्रसिद्ध कांट्राक्टर है जो बड़े बड़े घर बनाते हैं और उन घरों की खुबसूर्ती और मजबूती को बरकरार रखने के लिए आपको चाहिए एक अल्ट्रा प्रोड़क्ट और वो अल्ट्रा प्रोड़क्ट रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा लेकिन अगर कम बजट की साइट हो तो चिंता की कोई बात नहीं आपकी सभी कम और ज्यादा बज़ेट की साइट के लिए हमारे पास है रॉफ विट्रोफिक्स और रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा दोनों ही आते हैं ग्रे और वाइट कलर में ये दोनों देते हैं ज्यादा ओपिन टाइंग, ज्यादा मजबूती, ज्यादा कवरेज हो गया सर, मेरा काम तो हो गया अब से मैं अपने काम को बहतर बनाने के लिए विट्रोफिक्स अल्टरा ही इस्तमाल करूँगा और सब को इसके बारे में बताऊंगा जी बिल्कुल, तो आप कब ला रहे हैं? रॉफ विट्रोफिक्स और रॉफ विट्रोफिक्स अल्टरा इंटीर टाइल्स और स्टोन्स के लिए सबसे बेस्ट एडिसिव तो लग गया पर आपके टाइल्स की खुबसूरती और लाइफ बढ़ाने के लिए आपको चाहिए मिक्सिंग में और लगाने में सबसे इजी टू कंपोनेंट एपॉक्सी टाइल ग्राउट रॉफ स्टार लाइफ आपके बड़े टाइल के लिए सबसे हिट जोडी रॉफ विट्रोफिक्स अल्ट्रा और रॉफ स्टार लाइफ